Hello guys, welcome to my channel Tarun sir. तो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे JavaScript के अंदर for...in Loop को। आइए देखते हैं हम लोग for...in Loop को। प्रीवियस वीडियो में हमने फॉर ऑफ लूप देखा था, कुछ कुछ उससे मिलता जुलता है, बस बेसिक सा डिफरेंस ये है for...in Loop में और फॉर ऑफ लूप में कि फॉर ऑफ जो है एरे की वैल्यूज़ पे इटरेट करता है, जबकि for...in जो लूप है वो किसी भी ऑब्जेक्ट की कीज़ पे या इंडेक्सेस पे इटरेट करता है। So let's see. The for in loop in JavaScript is typically used for iterating over the keys or property name of objects. तो बेसिकली for...in Loop को हम किसी भी JavaScript ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ पे इटरेट करने के लिए यूज़ करते हैं। देखिए, JavaScript में एरे भी एक ऑब्जेक्ट है, लेकिन एरे में कीज़ नहीं होती, कीज़ की बजाय हम इंडेक्सेस पे काम करते हैं। So it can be used to iterate over indices of the array. Array के इंडेसेस पे, एरे के इंडेक्सेस पे इटरेट करने के लिए हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। बट स्टिल मैं रिकमेंड यही करूँगा, अगर आपको एरे के एलिमेंट्स को इटरेट करना है then always use for of loop. यदि आपको एरे के अलावा किसी ऑब्जेक्ट पर इटरेट करना है जिसमें कीज हैं तो आप लोग यूज़ करें for...in Loop को। बट uh, सिर्फ समझने के लिए कि कॉन्सेप्चुअली for...in का भी हम यूज़ कर सकते हैं, मैं आपको ये वीडियो बना के दे रहा हूँ। So here is how you can use the for in loop to iterate over an array with an example. So basically हमारे पास एक कलर्स नाम का एरे है जिसमें हमने रेड, ग्रीन एंड ब्लू ये तीन वैल्यूज स्टोर करी हैं। अब देखिए, थोड़ा सा मैं मेमोरी में बताऊं कि ये किस तरह से कुछ बन रहा होगा। लाइक तो मेमोरी में ये हमारा एरे जो बना होगा वो कुछ इस तरह होगा गाइज। ये हमारा एक कलर्स रेफरेंस बना एंड ये कलर्स रेफरेंस जो है वो इस एरे को इंडिकेट कर रहा है। अब इसमें जो इंडेक्सेस बने हैं, इंडिसेस बने हैं, वो ज़ीरो वन टू हैं। ज़ीरो पर हमारी वैल्यू स्टोर्ड है रेड, वन पर है ग्रीन एंड टू पर है ब्लू। ओके, नाउ हम लोगों ने क्या किया यहाँ पे, हम लोगों ने एक सेकंड में इस मेरे टूल को इधर कर देता हूँ। हम्म, नाउ हमने यहाँ पे क्या करा, एक फॉर लूप सेटअप किया, const index in colours and console dot log में हमने इंडेक्स प्रिंट कराया और कलर एरे में इंडेक्स एलिमेंट जो है उसको भी हम प्रिंट करा रहे हैं। तो गाइस सबसे पहले ये क्या प्रिंट करेगा, पहले ये प्रिंट करेगा ज़ीरो। देखिए क्या होगा, अभी इस कलर्स एरे में से फर्स्ट इंडेक्स जो है वो इस इंडेक्स वेरिएबल में आ जाएगा। ये जरूरी नहीं यहाँ पे इंडेक्स ही नाम रखते हैं, इस वेरिएबल का नाम आप कुछ भी यूज़ कर सकते थे। तो इंडेक्स की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो हो गई पहली बार, और यहाँ पे हमने यूज़ किया कलर्स ज़ीरो, कलर्स ज़ीरो पर रेड पड़ा है तो ये प्रिंट करेगा ज़ीरो रेड। ओके, देन उसके बाद में ऑटोमेटिकली वन आ जाएगा, one equal to green print करेगा, Then index में टू आ जाएगा और टू इक्वल टू ब्लू ये प्रिंट कर देगा। अच्छा, मैंने प्रीवियस वीडियो जो डाला उसके बाद मेरे से कई बच्चों ने पूछा कि सर ये जो कॉन्स्ट यहाँ पे आप लगा रहे हो इस एरे के पहले, इसका क्या मीनिंग है? तो इसका मीनिंग ये है कि अगर कहीं हम कलर्स इक्वल टू वापस से न्यू एरे कुछ करना चाहते हैं, नया एरे बनाने की कोशिश करते हैं अगर, या कलर्स इक्वल टू ऐसे कुछ वैल्यूज असाइन करने की कोशिश करते हैं दोबारा से, तो ये एरर्स हो जाएंगी क्योंकि हमने कॉन्स्ट रेफरेंस बनाया हुआ है। कुछ बच्चों ने कहा सर तो क्या कलर्स जीरो वगैरह को चेंज नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हो, आप इंडिविजुअल एलिमेंट को मॉडिफाई कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया येलो, तो इसका जीरोथ एलिमेंट मॉडिफाई हो जाएगा, उसकी वैल्यू येलो हो जाएगी। तो आइए गाइज हम लोग इस एग्जाम्पल को प्रैक्टिकल पे भी रन करा के देखते हैं। Let's go to Sublime Text and यहाँ हम लोगों ने जेएस फोल्डर पे एक नई फाइल डाली, सेव किया इसे for in loop in JS dot H T M L, title set कर दिया for in loop JS and script tag लगाया हम लोग ने। यहाँ पे हमने यूज़ किया, आ, सबसे पहले एक एरे बना दिया, const colors equal to red, green and yellow, और यहाँ पे हमने लिया const index equal const index in colors, ठीक है। और अभी हम क्या कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट कर रहे हैं, और यहाँ पे हम लोग बेसिकली इस तरह से प्रिंट करवा देते हैं। हम्म, या चलो एक बार मैं आपको कंसोल पे ही दिखाता हूँ, फिर इसको अपन डॉक्यूमेंट पे यूज़ करके देखते हैं। कंसोल डॉट लॉग, यहाँ मैंने प्रिंट कराया केवल इंडेक्स को। तो राइट क्लिक करते हैं, open in browser, control shift I किया, जीरो वन टू आगे इंडेक्सेस, इसको ओपन ही रहने देते हैं यहीं। और इधर हम लोग इंडेक्स कॉमा और बराबर का सिंबल, देन हमने यहाँ डाला कलर्स ऑफ इंडेक्स, इसको जस्ट हमने रिफ्रेश किया तो zero red one green two yellow, okay ठीक है। अच्छा एक चीज़ मैंने बताई, मैंने ये बताया कि यहाँ पे चूंकि मैंने कलर्स को कॉन्स्ट बना रखा है तो इसमें नया एरे असाइन नहीं कर सकते हम। लाइक मैंने कलर्स इक्वल टू कुछ भी एरे असाइन करने की कोशिश करी one two three four five, okay, and इसको रिफ्रेश किया एंड ये हमें एरर दे देगा, type error assignment to constant variable. But हम इंडिविजुअल एलिमेंट को चेंज कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे कर दिया कलर्स जीरो इक्वल टू एक एरे डालने के बजाय यहाँ पे मैंने डाल दिया ब्लू। एंड एक बार लूप चला के हम देख लेते हैं फिर से कि ये क्या वैल्यूज प्रिंट कर रहा है। सो हमने फिर से लूप चला के देखा, रिफ्रेश किया तो इस बार जीरो पर ब्लू, वन और टू एज इट इज़ पड़े। दैट मीन्स अगर हम एरे के रेफरेंस को कॉन्स्टेंट डिक्लेयर करते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि इस रेफरेंस में नया एरे असाइन नहीं कर सकते, लेकिन इसके पर्टिकुलर किसी भी इंडेक्स पे पड़ी हुई वैल्यू को हम चेंज कर सकते हैं। ठीक है गाइस, नाउ मैं क्या करता हूँ, मैं इसको थोड़ा सा डॉक्यूमेंट डॉट राइट से यूज़ करके दिखाता हूँ आपको। हम लोग कुछ पैराग्राफ जनरेट करते हैं जिनका बैकग्राउंड कलर वही होगा जो एरे में दिया हुआ है। तो इसके लिए हमें क्या यूज़ करना होगा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट यूज़ करना होगा गाइज। चलिए मैं इसको फुल स्क्रीन पे ले आता हूँ मैं। ओके, और यहाँ हमने सेट किया कॉन्स्ट कलर इन, या मैंने ले लिया colour index in colours. Colour index थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है यार, इसको इंडेक्स ही ले लेते हैं सिंपल अपन। देन डॉक्यूमेंट डॉट राइट, यहाँ हम लोगों ने यूज़ किया पी टैग को राइट कर देते हैं सबसे पहले, सिंपल लिख लीजिए सबसे पहले। ओके, दिस इज अ, और कलर्स जो एरे है उसके इंडेक्स से हमने वैल्यू उठाई, this is a colour index background paragraph. अब देखिए मुझे क्या करना है, इस कलर इंडेक्स की वैल्यू को प्रिंट कराना है। तो मैंने यहाँ पे डबल कॉट को ख़त्म किया, प्लस लगाया, देन इसके बाद वापस प्लस लगाया, डबल कॉट स्टार्ट कर दी। अच्छा, मैं इस पे कुछ फॉर्मेटिंग भी देना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे यूज़ किया स्टाइल इक्वल टू, देखिए डबल कॉट में डबल कॉट नहीं लगा सकते हैं क्योंकि बाहर डबल कॉट थी, तो मैंने अंदर क्या करा, सिंगल कॉट यूज़ कर ली। बैकग्राउंड डैश कलर कॉलन, यहाँ मुझे क्या करना है, कलर की वैल्यू देनी है। ओके, और कलर की वैल्यू क्या पड़ी है अपने पास, कलर इंडेक्स में पड़ी है। So what will we do, इसको यहाँ से उठाते हैं। अच्छा, यहाँ पे डबल कॉट्स को हमने ख़त्म किया, प्लस लगाया, देन वापस प्लस लगाया, डबल कॉट शुरू। Okay, let's run this. Okay, तो जो कलर हमने एरे में दे रखा था वो आ गए। अब ये एरे में सपोज हमने एक कलर बढ़ाया, यहाँ हमने कर दिया ब्लू, यहाँ हमने कर दिया पिंक। अच्छा, ये हो सकता है कोई डायरेक्टली यहाँ से कुछ ये कलर आने के बजाय किसी एपीआई से कुछ डेटा आ रहा होता तो उसको भी हम फेच करके ला सकते थे इधर। Okay, so this is working fine. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट जो है समझ में आया होगा for...in loop का। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो इस वीडियो पर कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट को दूर करने की कोशिश करूंगा। या मेरा व्हाट्सअप नंबर भी मैंने कॉन्टैक्ट में डाला हुआ है, उस पर भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। गाइज़, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को ज्वाइन कीजिए। सुपर थैंक्स अनेबल है, सुपर थैंक्स आप मुझे दे सकते हैं। और साथ ही साथ अपने जूनियर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी अच्छे से प्रोग्रामिंग सीख सकें। Thanks for watching this video guys, thanks a lot.